सूरत के डिंडोली विस्तार में स्थित राजदीप सोसाइटी के एक मकान में से बड़ी संख्या में ब्रांडेड मसाला कंपनी के नाम से डुप्लीकेट और नकली मसाले बनाकर ग्राहकों को ठगने का व्यवसाय उजागर हुआ है। आपको बता दें कि कंपनी के मैनेजर द्वारा पुलिस को साथ में लेकर डुप्लीकेट मसाले बनाने वाले मकान पर छापा मारा गया, जिसमें डुप्लीकेट सेल बनाने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है और पुलिस द्वारा पकड़े गए व्यक्ति पर कानूनी कार्यवाही की जा रही है। इस छापेमारी की कार्यवाही में पुलिस को बड़ी मात्रा में नकली मसालों के पैकेट बरामद हुए। सूरत के डिंडोली विस्तार में स्थित राजदीप सोसाइटी के एक मकान में एवरेस्ट कंपनी के नाम से डुप्लीकेट मसाले बनाने का व्यापार न जाने कब से जोर शोर से चल रहा है। इस बारे में कंपनी के मैनेजर को जानकारी मिलने पर उसने पुलिस को साथ में लेकर डुप्लीकेट मसाले बनाने वाले कारोबार पर छापेमारी की, जिसमें पुखराज उर्फ प्रकाश कलाल नकली मसाले के पैकेट के साथ गिरफ्तार हुआ। पुलिस द्वारा इस छापेमारी में सात लाख से ज्यादा रकम के नकली मसालों के पैकेट बरामद किए गए और पकड़े गए अपराधी पर कॉपीराइट एक्ट के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू की गई है। रिपोर्ट बाय परवीन पठान, SAMACHar INDIA NEWS, सूरत।